मूवी के स्टार्टिंग में हम एक साट साल के बुरे आदमी को देखते हैं जिसका सर लोहे जैसा बना हुआ था इन फैक्ट वो अपने सर पर इट मार कर उसे तोर सकता था उनका एक भाई भी था जिन्होंने लोहे के डंडे से मार मार कर अपना बॉड़ी इतना जादा स्ट्रॉंग बना लिया था कि अब उसकी बॉड़ी को कुछ भी नहीं होता था जबकि उनकी बहन अपने चीक से सबको ड़ा सकती थी उसकी हसी सुनकर लोगों के कान के परदे फर जाते थे वो रोजाना पांच ग्लासों को तोरती और ऐसे ही वो अपने गले का प्रैक्टिस किया करती थी बच्पन से ही आईरन हेंड और उनकी भाई बहनों को ऐसे ही ट्रेनिंग दी गई थी बच्पन में तो सब लोग उनकी इस हुनर को बहुत पसंद करते थे मगर अब वो बूरे हो चुके थे और लोगों ने उन पे दिल्चिस्पी लेना छोड़ दिया था उनका ये हुनर अब उनके लिए किसी काम का नहीं था उन तीनों के पास कोई भी काम नहीं था और ना ही पैसे थे और इसलिए आइरन हेट पर बहुत ज़्यादा करस चर चुका था वो अपने इस करस के बज़ा से बहुत ज़्यादा परिशान था एक दिन लोन देने बाले उनके घर पे आते हैं और घर का सारा कीमती सामान उठा कर ले कर चले जाते हैं लेकिन तब ही उन में से एक आदमी आइरन हेट का एक सर्टिफिकेट उठाता है और वो कहता है कि क्या फाइदा इन फुजूल कामों का और उनका मजाक उड़ाता है अब आइरन हेट अपने जिन्देगी से बहुत ज़्यादा परिशान हो चुका था और अब वो अपने जिन्देगी को बदलना चाता था वो इस साथ साल के उमर में नौकरी धूनने के लिए चला जाता है वो रोट पर जाते हुए कुछ लोगों को देखता है जो एक दूसरे को पैसे दे रहे होते हैं वो पैसे देखकर ये सोचता है कि इतने साथा पैसे लगता है ये कोई गैंक स्टार का ग्रूप होगा Iron Head अब इन लोगों के पीछे जाने का फैसला करता है वो उन लोगों का पीछा करते हुए वहां तक पहुच जाता है जहां पर यह सभी लोग रहा करते थे और यहां पर यह मिल कर यह लोग अपना काम करते थे लेकिन एक आदमी ने Iron Head को बहा निकाल दिया था तब ही उनका लीडर कहता है कि रुक जाओ मुझे अंकिल की बात तो सुनने दो जब वो यह सुनता है कि Iron Head उनके ग्रूप में शामिल होना चाता है तो वो सब हस पड़ते हैं इस बात पर कि यह बुरा आदमी हमारे गैंग में शामिल होगा तब Iron Head यह कहता है कि मुझे अपनी स्ट्रेंट दिखाने का मौका तो दो लेकिन वो लोग उसकी बात नहीं सुनते और उन्हें बाहा निकाल देते हैं अब वो घर वापस आ चुके थे रात को उनकी बेटी उनसे मिलने के लिए आती है Iron Head एक इमान दारात भी था लिए वो Iron Head को लेकर अपने बॉस के पास चले जाते हैं आखिरकर उनका बॉस ऐसा जज़बा देखकर उन्हें एक चांस दे ही देता है और कहता है कि तुम्हें अपना स्ट्रेंट प्रूफ करने के लिए एक बहुत बड़े बिजनेसमैन से बहुत सारे पैसे लाने होंगे जिसने हमसे कर्ज लिया हुआ है अब Iron Head उस आदमी के पास जाता है वो एक आदमी के साथ बैटा हुआ खाना खारा था तभी Iron Head उसके पास आता है और पैसे मागता है वो उसे पैसे देने से इंकार कर देता है तभी Iron Head उसके खाने पे थूख देता है जिसकी बज़ा से वो बिजनेसमैन गुसा होकर एक काच की बोतल उसके सर पर दे मारते हैं लेकिन वो तो Iron Head था उसे क्या हो सकता था वो खुदी दस बारा पोतल अपने सर पर दे मारता है ये देखकर सभी उस बिजनेसमैन को बुड़ा भला कहने लगते हैं इस बात पर तंगा कर वो बिजनेसमैन उसको अपना क्रेडिट कार्ड ही दे देते हैं अब जब Iron Head उस गैंग के पांस इतने सारे पैसे लेकर जाते हैं तब वो लोग बहुत जादा खुश हो जाते हैं तब ही Boss उसको 30% कमिशन भी दे देता है उस ग्रूप के एक आदमी को Iron Head की इतनी जादा तारीफे देखकर उस कैंग की एक आदमी को उनसे जलन होने लगती है वो जाकर Boss के कान भरने लगता है लेकिन Boss उसकी कोई भी बात नहीं सुनता अब Iron Head उनके साथ मिलकर ऐसे ही काम करने लगते हैं और इसी तरह एक ही महिने में वो काफी अमीर हो गया अपने घर में उसने सारी नई चीज़े खरीद ली थी लेकिन उसने इस काम के बारे में अपने भाई बहन को नहीं बताया था और ना ही वो अपने मास्टर को कहता है क्योंकि वो ये जानता था कि ये लोग अगर जानगे तो वो लोग उसे ऐसे बुरे काम नहीं करने देंगे एक दिन उसको बाओ नाम की एक आदमी से कुछ पैसे लेने थे वो उसी तरह अपने सर पर बोतल मारता है और उसे डड़ा कर पैसे मांगता है लेकिन बाओ के पास पैसे नहीं थे इसलिए वो थोड़े से पैसे आईरन हेट को दे देते हैं अब जब आईरन हेट अपने बॉस के पास पैसे लेकर जाते हैं तब वो आदमी जो कि आईरन हेट से जलता था वो ये कहता है कि ये तो बहुती कम पैसे हैं और हमारा ये रूल है कि हम पैसे पूरे लेते हैं अब जब वो इतना जादा बोलता है तब Iron Head ये कहता है कि मैं तीन दिन के अंदर सब पैसे ले कराऊंगा और ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है लेकिन जब रात को वो घर जा रहा होता है तब कुछ आदमी उसे बहुत मारते हैं और उस लोन के पेपर भी फार देते हैं ताकि वो बाउ से तीन दिन के अंदर अंदर पैसे ना ला सके ये सब लोग उसकी आदमी होते हैं जो उनसे जेलस था अगले दिनों दुबारा से बाउ के पास जाते हैं और उसका पैर पकड़ कर पैसे मांगने लगते हैं जो लोग उन्हें ऐसा करते हैं वो लोग अब बाउ को ही बुरा बाला कहते हैं पाउ ये सब कुछ देखकर इन सब से तंग आकर अपने सर पर आईरन हेट की तरह इट माल लेता है जिस वज़े से उसके सिर से खून आने लगता है ये देखकर वो उसके सिर से खून को साफ करता है और ये सोचता है कि मैं पैसे लेने के लिए कितना जादा नीचे गिर गया लेकिन दूर खरे हुए एक गारी में बॉस और उसके एक आदमी ने आईरन हेट पर नजर रखी हुई थी अब बॉस को भी उस पर शक होने लगा था पर वो अपने आदमी से ये कहता है कि तीन दिन रुख जाओ एक शाम आईरन हेट के भाई बहन उसके घर पर आते हैं और वो सब उसके घर में नए चीज़ों को देख कर ये पता लगा लेते हैं कि उसने ये सब कुछ कैसे खरीदा आईरन हेट जिन लोगों के साथ मिलकर काम करते हैं वो करीब लोगों को पैसे उधार देते हैं और बापसी में वो लोग उनसे दुगने पैसे लेते थे वो ये कहते हैं कि तुमने अपने ट्रेनिंग का इस्तेमाल कितने गलत लोगों के लिए किया Iron Head अपने बहन भाईों के बातों पर बहुत जादा embarrassed फिल करता है उसने सारे पैसे टेबल पर fake दिया था और ये कहता है कि अब में ये काम नहीं करूंगा और जब उसके बहन भाई एसब पैसे देखते हैं तब उनके दिल में भी लाला चा जाता है वो लोग भी उसके साथ इनकाम में शामिल हो जाते हैं वो लोग जा कर डड़ा का लोग उसे पैसे वुसुल करते हैं और एक घंटे में बहुत सारे पैसों के मालिक हो जाते हैं सिर्फ एक आदमी बाउ हुई रह गया था जिनसे उन लोगों को पैसे लेने थे लेकिन जब आईरन हेट की बहन दो दिन तक बेगरे रुके बोलती रहती है नितेज आवाज में कि पैसे दे दो पैसे दो तो वो तंग आ कर अपना घर बेच कर उन लोगों को पैसे दे देता हैं अब उनका बॉस बहुत जादा खुश हो जाता है और अपने पुराने लोगो जीने लगे थे आईरन हेट के परदे पर उसके हेट बॉस मिलने आता है और वो ये कहता है कि हम अब कॉलिज के स्टूडें को भी लौन देंगे और बापिस ना मिलने पर हम उन्हें भी तंग करेंगे और इस बात पर अग्री नहीं था लेकिन वह बॉस के डर से कुछ कह भ पहने का कह रहे थे वो अप इन सब चीजों में परणना नहीं चाल रहा था इसलिए वो अपने फैमली को बोर्ट पर लेकर घूमने के लिए चला जाता है चाहाँ पर सफर में उसको पाउ की फैमली भी मिलती है पाउ की वेटी ऐरन हिट के पोते को ये कहती है कि हमारी इस में कुछ लगने से उसको तर्थ मैसूस हो रहा था और खून भी आया था वो यह समझ पा रहा था कि यह सब कुछ उसके बुरे कामों का नतीजा है वो बाओ की मां को घर लेने के लिए पैसे देता है और वो अपना ये काम छोने का फैसला अपने बॉस को बता देता है हैरानी ये थी कि उसके बॉस ने बड़े आडाम से उसकी ये बात मान ली थी लेकिन अंदर की कहानी कुछ और थी कि उस बॉस ने आईरन हेट के पोते को किद्नैप कर लिया था सबसे वो बहुत गुस्से में आ जाता है वो सब भी कुछ गंस लेकर बॉस के घर में चले जाते हैं ह वो उने ब्लैक मेल करते हैं और उन लड़कियों का विडियो बनाने के लिए कहते हैं तो कि वो उस दर्की को बॉस के साथ रहने का कह रहे थे लेकिन आईरन हेट ने इस बास से इंकार कर दिया था और जिस बज़स से वो शूट करने के लिए आईरन हेट के हेट पर गन दिया जाता है और जिसके बाद मुवी के एंडिंग में आईरन हेट और उसके सभी बहन भाई इन सब गलत कामों को छोड़ने का फैसला करते हैं और इसी पॉजिटिविटी के साथ ये मुवी एंड हो जाती है तो आज के वीडियो में बस इतना ही मिलता है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई कीप स्माइलिंग एंड बी हेल्थी